इस वीडियो में Mr.N Food Company की डिटेल एनलाइजिस करने वाले तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को इस कंपनी की शेर प्राइज 9 रुपे और 94 पैसे है और एक दिन में 0.70% की गिरावर देखने को मिली पिछले 5 दिन में 0.50% की गिरावर देखने को मिली पिछले एक महीनों में 1.39% की गिरावर देखने को मिली पिछले 6 महीनों में 22% के नेगेटिव रिटन दिये एक साल में 25% के नेगेटिव रिटन पांस सालों में 562% के पॉजिटिव रिटन continue upper circuit लगने के बाद continue lower circuit then काफी time से side way देखने को मिला then continue तेजी then continue lower circuit देखने को मिला maximum returns के बाद करें तो 562% के positive रिटन दिये तो क्या इस company के share को हमें खरेदना चाहिए या avoid करना चाहिए तो जैसा है कि हाँ company के fundamental and business के बाद करें तो यह जो company है HICL Cement Private Limited जो की नाम change होकर इसका Mr. Food Limited रखा गया और यह जो company है यहाँ पर manufacture process trading of rice, wheat and other food gains sector में work कर रही है market capitalization almost 1000 करोड का है इस्टो का लो 7 रुपे 80 पैसा इस्टो का है 19 रुपे 60 पैसा dividend yield 0.003% है यानि company dividend भी दे रही है बट बहुत कम यहाँ पर PE के बाद करें 25.7 है ROC 38 परसेंट है return on equity 36% face value 1 रुपे की है promoter holding 50% है place shares 0 है company के कोई भी shares place नहीं है इसी के साथ debt equity की बात करें तो 0.40 है मातर 40 करोड का ही debt है इसी के साथ साथ यहाँ company के quarter on quarter पैसे sales की बात करें जो की यहाँ पर बढ़ते वे देखने को मिली operating profit में काफी गिरावट देखने को मिली है 22 करोड से 18 करोड और actual profit की बात करें उसमें भी यहाँ गिरावट देखने को मिली है continuous काफी अच्छा profit earn करने के बाद almost 11 करोड का profit हो है इसी के साथ यहाँ year on year basis की sale की बात करें जो की काफी strong हमें देखने को मिली है 584 करोड और यहाँ operating profit की बात करें जो की बढ़ते वे देखने को मिला है और यहाँ actual profit की बात करें जो की यहाँ पर बढ़ते वे देखने को मिला 31 करोड से 40 करोड का कंपनी की balance sheet में बात करें कंपनी की results यहां पर बढ़ते वे देखने को मिले और यहां इसी के साथ कंपनी का जो borrowing से वो भी कम होते वे देखने को मिला है यहां बात करें कंपनी के promoter holding तो promoters के पास 49% के stacks है बागी public holding 50% में देखने को मिली है और यहां बात करें BSC पर तो यह देख सकते हो कि कंपनी ने 2022 में 1 equals to 1 का bonus दिया है और इसी के साथ यहां हम देखें तो कंपनी ने stock split भी किया है तो all over bonus issue करने के बाद हाल में ही 2 June को stock bonus किया गया था 1 equals to 1 का आपको इसका फायदा भी मिला होगा 2018 में 18 से लेकर अभी 22 कंपनी डिविडेंट भी देती आ रही है अगर हम fundamentals की बात करें तो कंपनी के जो fundamentals है यहां दीरे दीरे strong होते जा रहे है अगर आपके पास इस company के share है आपने पहले ही इस companies में investment किया है तो आपको patience रखना चाहिए नए investors के लिए मैं यही कहूँगा कि छोटी price वाले stocks में कभी भी ज़्यादा पैसा investment ना करें अगर आप बहुत ज़्यादा quantities में investment करोगे तो आपके लिए काफी ज़्यादा risk हो सकता है अगर आप नए हो और stock market में सीखना चाते हो penny stock से तो आप 10-20 stock लेकर इसमें सीख सकते हो बहुत ज़्यादा quantities में investment करना आपके लिए काफी ज़्यादा risk होगा तो ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे comment करके बताइए वीडियो को like, channel को subscribe, share कीजिए, thank you